Hello दोस्तों, welcome back to Affairs With Business. इस वीडियो के अंदर हम CUSTOM DUTY के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, देखिए मैं यहाँ पर क्वेश्चंस तो डिस्कस करूँगा भी, और क्वेश्चंस के साथ में जो भी आपका कॉन्सेप्ट होगा उससे रिलेटेड उसको भी हम साथ में थोड़ा सा रिकॉल करते हुए चलेंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है आपका, the rates at which duties of custom shall be levied are specified in the first and second schedule. ठीक है, तो जो हमारी बेसिक क्लास अपलोड हुई थी उसके अंदर भी हमने देखा था कि कस्टम एक्ट के अंदर, कस्टम के अंदर दो एक्ट इंपॉर्टेंट है। एक है आपका कस्टम एक्ट 1962 और एक है कस्टम टैरिफ एक्ट 1975। ठीक है, एक सीमा शुल्क अधिनियम उन्नीस सौ बासठ और सी, सीमा शुल्क टैरिफ अधिनियम 1975। तो जो रूल्स रेगुलेशंस नियम दिए गए हैं वो तो दिए गए हैं कस्टम एक्ट के अंदर, लेकिन जो रेट्स दिए गए हैं वो कहाँ दिए गए हैं? वो दिए गए हैं कस्टम टैरिफ एक्ट 1975। इसके अंदर भी दो शेड्यूल है। फर्स्ट शेड्यूल बात करता है इंपोर्ट ड्यूटी पर कौन सा रेट लगेगा, और सेकंड शेड्यूल बात करता है एक्सपोर्ट ड्यूटी पर क्या रेट लगेगा, है ना, आयात पर, और ये आपका बात करता है निर्यात पर। ठीक है, आयात पर जो रेट्स है, किस रेट से ड्यूटी लगनी है वो रेट दिए गए हैं शेड्यूल वन के अंदर, और अगर आप कोई चीज निर्यात कर रहे हो भारत से तो उसके अंदर रेट क्या लगेगा वो दिया गया है सेकंड शेड्यूल के अंदर। तो फर्स्ट और सेकंड शेड्यूल दोनों रेट्स की बात करते हैं। ये सेंटेंस आपका ट्रू है। ठीक है, तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए, ट्रू। ठीक है, रेट्स, ड्यूटीज के रेट्स कहाँ दिए हुए हैं, कहाँ मेंशन है, कहाँ स्पेसिफाइड है, शेड्यूल वन और शेड्यूल टू के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the second schedule of custom tariff act enlist the goods liable. Second schedule के अंदर किसके रेट दिए हुए हैं, तो ये निर्यात के दिए गए हैं, सॉरी एक्सपोर्ट ड्यूटी के रेट्स दिए गए हैं। ठीक है, हमने अभी लास्ट स्लाइड के अंदर ये चीजें डिस्कस कर ली हैं। इंपोर्ट की बातें फर्स्ट शेड्यूल के अंदर और एक्सपोर्ट की बातें सेकंड शेड्यूल के अंदर। क्लियर है? चलो नेक्स्ट है आपका, any article which is imported into India shall in addition be liable to integrated tax at such rate not exceeding dash percentage as sorry as is leviable under section 5 of Integrated Goods and Service Tax Act uh, 2017 on a like article on its supply in India on the value of the imported uh, article as determined under subsection 8 और सबसेक्शन 8A। तो देखो है क्या, जो पहले एडिशनल ड्यूटी लगती थी, है ना, एडिशनल COSTOM DUTY लगती थी किस चीज के लिए, एक्साइज ड्यूटी के लिए। इंडिया के अंदर अगर कोई गुड्स मैन्युफैक्चर होता था तो एक्साइज ड्यूटी लगती थी, ठीक है, लगती है। तो अगर कोई चीज इंडिया में नहीं बन रही है बल्कि कहीं और से इंपोर्ट हो रही है तो एक्साइज ड्यूटी की जगह पर एडिशनल ड्यूटी लग जाती थी, ठीक है। और साथ में स्पेशल एडिशनल ड्यूटी भी लगती थी। स्पेशल एडिशनल ड्यूटी किसके लिए लगती थी, जो इंडिया के अंदर इनडायरेक्ट टैक्स लगते हैं, लगते थे इनफैक्ट, अब तो जीएसटी है, पहले जो इनडायरेक्ट टैक्स लगते थे वैट हो गया, सेल्स टैक्स हो गया, तो इसके जगह पर क्या लगता था हमारा, स्पेशल एडिशनल ड्यूटी लगती थी। जब से गुड्स एंड सर्विस टैक्स आ गया इंडिया के अंदर, जीएसटी आ गया, तो क्या किया गया कि ये जो इनडायरेक्ट टैक्सेस थे उसके अंदर तो अब जीएसटी लगने लगा, है ना, तो एक्साइज ड्यूटी या अदर इनडायरेक्ट टैक्स की बात ही खत्म हो गई। इसलिए इंपोर्ट के केस में जीएसटी अब लगाना पड़ेगा, है ना, क्योंकि अब एक्साइज ड्यूटी और COSTOM DUTY, sorry excise duty और, अ, जो इनडायरेक्ट टैक्स थे, सेल्स टैक्स या वैट हम लगा नहीं सकते, क्या लगाएँगे, जीएसटी। तो इसके लिए भाई प्रोविजन बनाया गया कि ठीक है, इंपोर्ट के केस में हम क्या लगाएँगे, आईजीएसटी। किसके जगह पर, जो हमारी एडिशनल ड्यूटी लगती थी, एडिशनल ड्यूटी लगती थी, है ना, और स्पेशल एडिशनल ड्यूटी लगती थी, स्पेशल एडिशनल ड्यूटी लगती थी, है ना, ये एक्साइज के लिए और ये अदर इनडायरेक्ट टैक्सेस के लिए। तो ये एडिशनल ड्यूटी और स्पेशल एडिशनल ड्यूटी को मर्ज करके क्या बना दिया गया, आईजीएसटी बना दिया गया। अब आईजीएसटी का रेट कहाँ से डिसाइड होगा, जीएसटी लॉ से डिसाइड होगा। और जीएसटी लॉ के अंदर दिया गया है कि मैक्सिमम जीएसटी का रेट सरकार कितना स्पेसिफाइड कर सकती है, 40% कर सकती है। ये चीज हमने जीएसटी की क्लास में बेसिक के अंदर देखा हुआ है कि सरकार मैक्सिमम जीएसटी का रेट 40% स्पेसिफाइड कर सकती है और करंट में अभी सरकार ने 28% तक स्पेसिफाई कर भी रखा है। तो मैक्सिमम रेट कितना हो सकता है, 40% हो सकता है, ठीक है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी, ठीक है। मैंने पूरा बैकग्राउंड भी समझा दिया कि कस्टम के अंदर आईजीएसटी कहाँ पर लगता है, ठीक है। तो अब कस्टम के अंदर एडिशनल ड्यूटी और स्पेशल एडिशनल ड्यूटी खत्म कर दिया गया है और उसके जगह आईजीएसटी लगता है। क्लियर है? चलो, any article which is imported into India is also liable to a duty under section 3 subsection 1 equal to the excise duty for the time being leviable on a like article is produced or manufactured in India, this duty is called. तो देखो वही अभी हमने पिछले आ, पिछले स्लाइड के अंदर बात भी की कि एक्साइज ड्यूटी के लिए कौन सी ड्यूटी लगाई जाती थी भाई, एडिशनल ड्यूटी लगाई जाती थी, है ना। कौन सी ड्यूटी, एडिशनल ड्यूटी। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए। और अब एडिशनल ड्यूटी नहीं लगाई जाती बल्कि क्या लगाया जाता है, आईजीएसटी लगाया जाता है। क्लियर है? चलो तो थ्री वन के अंदर एक्साइज ड्यूटी के बदले इंडिया में कौन सी ड्यूटी लगती थी, एडिशनल ड्यूटी लगती थी। कई बार कई जगह पर इसको काउंटर वेलिंग ड्यूटी भी कह दिया जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होंगे, काउंटर वेलिंग ड्यूटी भी कहते हैं हम इसे, ठीक है। चलो नेक्स्ट है आपका the maximum rate of additional duty is at dash percentage, तो ये है आपका फोर परसेंट, ठीक है। एडिशनल ड्यूटी का मैक्सिमम रेट जो होता क्या है वो फोर परसेंट। सही आंसर क्या हो जाएगा, B. Next, the protective duty are levied by the upon the recommendation made to it by the tariff commission and upon it being satisfied that the circumstances exist which render it necessary to take immediate action to provide protection to any industry established in India. तो देखो टैरिफ कमीशन को अगर ऐसा लगता है कि हमें किसी गुड्स, हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री के अंदर कंपटीशन खराब ना हो इसलिए एडिशनल ड्यूटी की जरूरत है, तो टैरिफ कमीशन सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार को यह रिकमेंडेशन दे सकता है कि आप प्रोटेक्टिव ड्यूटी लगाएं। तो प्रोटेक्टिव ड्यूटी लगाता कौन है, सेंट्रल गवर्नमेंट ही लगाती है, बट उस किसकी रिकमेंडेशन पर, टैरिफ कमीशन की रिकमेंडेशन पर, ठीक है। भाई ऐसा लग रहा है कि कोई प्रोडक्ट कहीं से इंपोर्ट हो रहा है और उस जो प्रोडक्ट इंपोर्ट हो रहा है उसकी वजह से हमारा डोमेस्टिक मार्केट खराब हो रहा है, तो टैरिफ कमीशन केंद्र सरकार को, सेंट्रल गवर्नमेंट को रिकमेंडेशन दे सकता है कि आप इस पर प्रोटेक्टिव ड्यूटी लगाइए, ठीक है। चलो तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए। और किसकी रिकमेंडेशन पर, हो सकता है एग्जाम के अंदर पूछ लिया जाए कि प्रोटेक्टिव ड्यूटी किसके रिकमेंडेशन पर लगाया जाता है, तो टैरिफ कमीशन की रिकमेंडेशन पर लगाया जाता है, ठीक है। Next, central government can impose the safeguard duty if it is satisfied that. केंद्र सरकार सेफगार्ड ड्यूटी लगा सकती है कब, तो देखो सेफगार्ड ड्यूटी तब लगाई जा सकती है जबकि सरकार को ऐसा लग रहा है कि इंडिया के अंदर जो गुड्स इंपोर्ट हो रहा है उसकी वजह से हमारी जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उसके अंदर बहुत नेगेटिव इंपैक्ट आ रहा है, बहुत सीरियस इंजरी हो रही है और वो बहुत ज्यादा क्वांटिटी में इंडिया के अंदर इंपोर्ट हो रहा है, तो इंडियन डोमेस्टिक मार्केट को सेफगार्ड करने के लिए, सुरक्षित करने के लिए सेफगार्ड ड्यूटी लगाई जा सकती है। ठीक है, ये प्रोडक्ट वाइज होती है और कंट्री वाइज या एरिया वाइज स्पेसिफाइड हो सकती है कि इस कंट्री से आने वाले इस आइटम पर हम सेफगार्ड ड्यूटी लगाएंगे जिससे हमारी डोमेस्टिक मार्केट को इंजरी ना हो, डोमेस्टिक मार्केट हमारी हर्ट ना हो। ठीक है, तो कौन कौन सी चीजें, दो कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए सेफगार्ड ड्यूटी लगाने के लिए। पहला, वो बहुत बल्क क्वांटिटी में, बहुत ज्यादा क्वांटिटी में इंपोर्ट हो रहा हो और उसकी वजह से हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को क्या हो रहा हो, नुकसान हो रहा हो। क्लियर है? चलो, तो हम इसके अंदर आपको ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेंगी, ए और बी। सो आपका सही आंसर क्या होगा? Both A and B, D is correct answer. ठीक है, चलो next, the duty imposed under section 8B, the duty imposed under section 8B shall be in force for a period of dash year from the date of its imposition. ठीक है, तो 8B के अंदर सेफगार्ड ड्यूटी की ही बात कर रहा है और सेफगार्ड ड्यूटी कितने दिन के लिए लगाई जा सकती है, तो फोर प्लस सिक्स ईयर के लिए लगाई जा सकती है। इनिशियली चार साल के लिए और इसको छह साल के लिए और बढ़ाया जा सकता है। तो सही आंसर क्या होगा आपका? डी। ठीक है, कब, कितने दिन के लिए? चार साल के लिए। जरूरत पड़े तो छह साल और बढ़ा सकते हैं। मैक्सिमम टोटल पीरियड कितना हो सकता है? दस साल। अगला, safeguard duty can not levied if article originating from developing country, ठीक है, so long as the share of import of that article from that country does not exceed dash percentage of the total imports of that article into India. कहने का मतलब ये है कि सेफगार्ड ड्यूटी हम कब लगा रहे हैं? जब बहुत बल्क क्वांटिटी में, बहुत ज्यादा क्वांटिटी में कोई चीज इंडिया के अंदर इंपोर्ट हो रही है और ऐसा लग रहा है कि हमारा डोमेस्टिक मार्केट को नुकसान हो जाएगा, हमारा जो देसी बाजार है, हमारे इंडिया का लोकल मार्केट है, वहां पर नुकसान होगा हमारी लोकल इंडस्ट्री को, तो उस केस में सेफगार्ड ड्यूटी लगाई जा सकती है। लेकिन अगर किसी डेवलपिंग कंट्री से अंदर, सॉरी, डेवलपिंग कंट्री से गुड्स आ रहा है और उस वो गुड्स तीन परसेंट से भी कम है, कितने से कम है? तीन परसेंट से भी कम है टोटल इंपोर्ट का, तो फिर सेफगार्ड ड्यूटी नहीं लगाई जा सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल कि इंडिया के अंदर मान लीजिए मोबाइल इंपोर्ट हो रहे हैं, ठीक है। और ये किसी डेवलपिंग कंट्री से भी इंपोर्ट हो रहे हैं, डेवलप्ड को छोड़ दो, डेवलप, अ, डेवलप्ड है तब तो सेफगार्ड ड्यूटी लगाई ही जा सकती है, लेकिन डेवलपिंग कंट्री से इंपोर्ट हो रहे हैं। एग्जाम्पल समझने के लिए सपोज करिए डेवलपिंग कंट्री है, मान लीजिए वियतनाम से इंपोर्ट हो रहे हैं, लेकिन जो हमारा इंपोर्ट है वियतनाम से, टोटल इंपोर्ट का, टोटल मोबाइल जो इन-, इंडिया के अंदर इंपोर्ट हो रहे हैं, तो वियतनाम से होने वाला इंपोर्ट तीन परसेंट से भी कम है, तीन परसेंट से भी कम है। मतलब इतनी क्वांटिटी इंपोर्ट ही नहीं है हो रही है कि वो हमारे मार्केट को खराब करे, हमारे यहाँ डोमेस्टिक इंडस्ट्री को खराब करे, तो उस केस में हम सेफगार्ड ड्यूटी नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। कितना से कम अगर इंपोर्ट हो रहा है, तीन परसेंट से कम। और यहाँ पर एक चीज और ध्यान देना, अगर वो दो या दो से अधिक डेवलपिंग कंट्री से आ रहा है और उन सबसे टोटल मिला करके इंडिविजुअली तीन परसेंट से ज्यादा नहीं हो रहा है और टोटल में नौ परसेंट से ज्यादा नहीं हो रहा है, तो भी हम सेफगार्ड ड्यूटी नहीं लगा सकते हैं। ये इंटरनेशनल ट्रेड का रूल है, ठीक है, डब्ल्यूटीओ का ये रूल है कि अगर एक कंट्री से इंपोर्ट हो रहा है तो तीन परसेंट से ज्यादा नहीं है तो आप सेफगार्ड ड्यूटी नहीं लगाओगे। अगर दो या दो से अधिक कंट्री से कोई चीज इंपोर्ट हो रही है, इंडिविजुअली तीन परसेंट से ज्यादा नहीं है और टोटल मिलाकर के नौ परसेंट से ज्यादा नहीं है, तो भी आप सेफगार्ड ड्यूटी नहीं लगाओगे। कुल मिलाकर के कहने का मतलब ये है कि अगर इतनी ज्यादा क्वांटिटी है कि आपके मार्केट के अंदर उसका इंपैक्ट आ रहा है तो ही आप सेफगार्ड ड्यूटी लगाओगे, ऐसे ही मनमर्जी आप सेफगार्ड ड्यूटी नहीं लगा सकते हो, ठीक है। बेसिकली ये जो छोटी कंट्रीज हैं, डेवलपिंग कंट्रीज हैं, उनको बचाने के लिए ये रूल लाया गया है। नहीं तो क्या होगा कि जो बड़ी कंट्रीज हैं वो तो ड्यूटी लगा लगा के उनका इंपोर्ट खत्म कर देंगी, एक्सपोर्ट खत्म कर देंगी, है ना। तो आपका सही आंसर क्या हो गया, ये three percent B. Next, the retrospective date from which the duty is payable shall not be beyond. तो देखो आपकी जो एंटी डंपिंग ड्यूटी होती है और से, सेफगार्ड ड्यूटी होती है वो रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से भी आ सकती है, और मैक्सिमम रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट कितना हो सकता है, न-, नब्बे दिन का, मतलब नब्बे दिन पहले से भी लगाई जा सकती है, ठीक है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, C. Next, custom act, custom act 1962 extend to, तो कस्टम एक्ट पूरे भारत पर लागू होता है, पूरे भारत पर, including Jammu and Kashmir और यूनियन टेरिटरी जो भी है, तो कस्टम एक्ट पूरे भारत पर लागू होता है, होल इंडिया। बी आपका करेक्ट आंसर होगा। बेसिकली कई लॉ के बारे में whole India exclude, excluding Jammu and Kashmir पहले ये चीजें होती थी, अब तो सारे ही लॉ पूरे इंडिया पर ही लागू होते हैं।
क्योंकि अब जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस खत्म हो चुका है। Next, the limit of exclusive economic zone of India is from the nearest point of baseline. कहने का मतलब है कि इंडिया का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है वो कितनी दूर तक होता है, तो वो होता है जो हमारी बेस लाइन होती है यहां से 200 नॉटिकल माइल्स तक होता है हमारा क्या, special, sorry exclusive economic zone. ठीक है, चलो, और यहां से 12 नॉटिकल माइल्स, माइल्स तक क्या होता है, ये तो 200 नॉटिकल माइल्स तक होता है हमारा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, और 12 नॉटिकल माइल्स तक होता है हमारा टेरिटोरियल वाटर। ठीक है, और एक चीज और, इंडिया के डेफिनेशन के अंदर तो हमारा टेरिटोरियल वाटर तक ही हम आता कवर किया जाता है, लेकिन Indian custom water, Indian custom water कहां तक होता है, 1200 नॉटिकल माइल्स तक होता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन तक होता है, या यूं कहें तो दूसरी लैंग्वेज में कहें तो 200 नॉटिकल माइल, माइल्स तक क्या होता है हमारा Indian custom water. Indian custom water की क्या इंपॉर्टेंस है, तो इंडियन कस्टम वाटर तक के एरिया में जो हमारे कस्टम ऑफिसर होते हैं वो किसी शिप को सीज कर सकते हैं, अगर वहां पे कोई स्मगलिंग हो रही है तो वो एक्शन लेने की उनके पास पावर होती है। क्लियर है? चलो, तो अगर मैं इंडिया की डेफिनेशन बोलूं तो बेस लाइन से 12 नॉटिकल माइल्स तक के एरिया को इंडिया की डेफिनेशन में शामिल किया जाता है, और 200 नॉटिकल माइल्स तक के एरिया को इंडियन कस्टम वाटर माना जाता है। ठीक है, और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन मतलब बेस लाइन से 200 नॉटिकल माइल्स। ठीक है, तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, A. Next, Indian custom water means the water extended into the sea up to the limit of exclusive economic zone. बिल्कुल है ना, जो इंडियन कस्टम वाटर होता है वो कहां तक होता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कहां तक होता है, 200 नॉटिकल माइल्स तक। ठीक है, चलो, मतलब यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, इंडियन कस्टम वाटर मतलब एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन मतलब 200 नॉटिकल माइल्स। ठीक है, तो अल्टीमेटली क्या हो गया कि इंडियन कस्टम वाटर कहां तक है, 200 नॉटिकल माइल्स तक, और इंडिया कहां तक है, 12 नॉटिकल माइल्स तक है। ठीक है, चलो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, A. Next, duties of custom including export covered in. तो देखो बेसिकली इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन संविधान की बात हो रही है, तो संविधान की एंट्री नंबर 83 यूनियन लिस्ट की कस्टम लगाने की पावर सरकार को देता है, केंद्र सरकार को। ठीक है, कौन सी लिस्ट? 83 एग्जाम के अंदर टेस्टेड क्वेश्चन है, है ना, इस ऐसे स्टैटिक क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो एंट्री नंबर 83 और किसकी? यूनियन लिस्ट की। ठीक है, सही आंसर क्या हो जाएगा? ए। तीन लिस्ट होती है ना, यूनियन, स्टेट और concurrent list. Next, as per section 21 of Custom Act 1962, dash means any authority competent to pass any order or decision under this act but does not include the board, commissioner appeal or appellate tribunal. तो देखो, कस्टम के अंदर या किसी भी लॉ के अंदर वो अथॉरिटी जिसको ऑर्डर पास करने की शक्ति होती है, डिसीजन देने की शक्ति होती है, उसे क्या बोला जाता है? एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी। ठीक है, अधिनिर्णय प्राधिकरण। तो कस्टम के अंदर एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी मतलब वो अथॉरिटी जो ऑर्डर पास कर सकती है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ए, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी। कभी भी देखो जो अपीलेट अथॉरिटी होती है, अपीलेट अथॉरिटी का मतलब ये है कि एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ने कोई ऑर्डर पास किया, ठीक है, अब उस ऑर्डर से अगर आप दुखी हैं, उस ऑर्डर से आपको कष्ट है, तो आप क्या कर सकते हो? आगे अपील कर सकते हो। तो जहां पर हम अपील कर सकते हैं उसे हम अपीलेट अथॉरिटी बोलते हैं। और जो अपीलेट अथॉरिटी होती है वो कभी भी एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी नहीं होती है। एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी अलग है और अपीलेट अथॉरिटी अलग है। अपीलेट अथॉरिटी वो अथॉरिटी है जिसके चरण शरण में आप जाते हो अगर आप एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी से दुखी हो। और एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी क्या है? जिसके पास प्राइमरी पावर है कि वो ऑर्डर पास कर सकता है। ठीक है, चलो next. It is uh, section 12 of the Custom Act 1962 that provides duties of custom to be levied at such rate as may be specified under the dash or other applicable act on goods imported into or exported from India. तो देखो जो कस्टम एक्ट का सेक्शन 12 है वो क्या है? बेसिकली कस्टम का चार्जिंग सेक्शन है। चार्जिंग सेक्शन आपको पता है बेसिकली किसी भी रेवेन्यू लॉ का वो सेक्शन जो केंद्र सरकार को या किसी भी सरकार को ये शक्ति देता है कि वो टैक्स कलेक्ट कर सकते हैं। जैसे इनकम टैक्स के अंदर चार्जिंग सेक्शन क्या है? 4 है, ठीक है ना। तो कस्टम एक्ट के अंदर चार्जिंग सेक्शन क्या है हमारा? 12 है। तो पहली बात तो ये चीज यहाँ पर ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है कि कस्टम का चार्जिंग सेक्शन क्या होता है? 12। और सेक्शन 12 बोलता है कि केंद्र सरकार COSTOM DUTY ले सकती है कौन से रेट से? तो वो रेट जो कस्टम टैरिफ एक्ट 1975 के अंदर मेंशन किए हुए हैं। किसके अंदर? कस्टम टैरिफ एक्ट 1975 के अंदर। ठीक है, चलो तो सही आंसर क्या हो जाएगा? बी, कस्टम टैरिफ एक्ट 1975, जिसके अंदर दो शेड्यूल है, शेड्यूल 1 और शेड्यूल 2। शेड्यूल 1 बात करता है इंपोर्ट ड्यूटी की, शेड्यूल 2 बात करता है एक्सपोर्ट ड्यूटी की।
Under the Custom Act 1962, the rule making power is delegated to, तो कस्टम के अंदर जो रूल्स हैं कौन बना सकता है? तो केंद्र सरकार बना सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट। ठीक है, कौन बनाएगा रूल्स? सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकती है। ठीक है, चलो next, as per section 23 of Custom Act 1962 baggage includes. तो देखो बैगेज के अंदर अनएकम्पनीड बैगेज तो शामिल होता ही है, बट मोटर व्हीकल शामिल नहीं होता है। ठीक है, तो देख लो आंसर में X only, Y only, both X and Y only, X but not Y. ठीक है, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? D, X but not Y. ठीक है, एक्स है बट वाई शामिल नहीं होता है। Next, dutiable goods means, dutiable goods का मतलब ये होता है कि वो गुड्स जिस पर ड्यूटी लगना है बट अभी ड्यूटी पेड नहीं है। ठीक है, ड्यूटी तो लगना है, COSTOM DUTY लगना है, बट अभी तक ड्यूटी पेड नहीं है, उसे हम ड्यूटीएबल गुड्स कहते हैं। तो पढ़ लो, all imported goods, any goods which are chargeable to duty and on which duty has been paid, नहीं ये नहीं होगा, ड्यूटी पेड नहीं होनी चाहिए। Any goods which are chargeable to duty and on which duty has not been paid. ठीक है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी, वो गुड्स जिस पर ड्यूटी पेबल तो है बट अभी तक ड्यूटी पे नहीं हुई है, ड्यूटी का भुगतान नहीं किया गया, उसे हम ड्यूटीएबल गुड्स कहते हैं, कराधेय माल कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका एक्सपोर्ट गुड्स मींस, निर्यात माल का मतलब क्या है? तो वो गुड्स, वो माल जो भारत से बाहर, भारत के बाहर किसी दूसरे स्थान पर ले जाया जा रहा है, उसे हम एक्सपोर्ट गुड्स कहते हैं। Any goods which are to be taken out of India, any goods which are to be taken out of India to a place outside India. ठीक है, भारत से बाहर, भारत के बाहर किसी स्थान पर, सॉरी भारत से ले जाया जा रहा है और भारत के बाहर किसी स्थान पर ले जाया जा रहा है, तो उसे हम एक्सपोर्ट गुड्स कह देते हैं। सही आंसर क्या होगा आपका? बी। ठीक है, next, basic COSTOM DUTY could be levied at. तो देखो COSTOM DUTY दो रेट से लगाई जाती है, या तो स्टैंडर्ड रेट लगेगा या तो प्रेफरेंशियल रेट लगेगा। ठीक है, सो आपका सही आंसर क्या होगा? आइदर ए और बी, डी, या तो स्टैंडर्ड रेट लगेगा या तो प्रेफरेंशियल रेट लगेगा। देखो स्टैंडर्ड रेट तो आपका जो नॉर्मल रेट हो गया वो लगना है, प्रेफरेंशियल रेट वहां पर काम आता है जहां पर किसी कंट्री के साथ सपोज करिए हमारा स्पेशल एग्रीमेंट है, है ना, या फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, तो वहां पर ड्यूटी जनरली या तो हटा दी जाती है तो कम कर दी जाती है, तो उसको हम प्रेफरेंशियल रेट कह सकते हैं। वो किसी कंट्री के साथ हो सकता है या किसी स्पेसिफिक एरिया के साथ हो सकता है कि वहां से आने वाले गुड्स पर हम प्रेफरेंशियल रेट से ड्यूटी लगाएंगे, ठीक है ना। तो दो रेट होते हैं, स्टैंडर्ड और प्रेफरेंशियल रेट, ठीक है। दोनों नहीं लगेंगे, कोई एक लगेगा। Countervailing duty CBD is subsumed under. तो देखो ये जो काउंटर वेलिंग ड्यूटी है बेसिकली इसी को हम एडिशनल ड्यूटी बोल देते हैं, एडिशनल ड्यूटी, ठीक है। तो ये जीएसटी के अंदर क्या हो गई है, मर्ज हो गई है, है ना। इसके जगह पर क्या लग जाता है अब, आई जीएसटी लग जाता है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, A. Next, which of the following statement is और करेक्ट, कौन से स्टेटमेंट सही है? The goods imported into India are now subject to IGST and not CBD और एसएडी, ठीक है। काउंटर वेलिंग ड्यूटी या स्पेशल एडिशनल ड्यूटी, है ना। तो ये बिल्कुल ये किसके अंदर आ गए हैं आप, आईजीएसटी के अंदर आ गए हैं। Petroleum it is outside the scope of GST and hence CBD and SAD are applicable to them. बिल्कुल पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो है चूंकि उस पर वो जीएसटी के दायरे से बाहर है तो जीएसटी नहीं है, इसलिए उस पर अभी भी काउंटर वेलिंग ड्यूटी या स्पेशल एडिशनल ड्यूटी लगती है। IGST is now payable on assessable value plus basic custom duty, बिल्कुल सही। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट सही है, तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, all of the above, D is correct answer. Next, which of the following statement is are correct? The goods imported into, uh, imported into India are now subject to, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है, रिपीटेड है, ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन ही रिपीट हो गया, sorry. Next, safeguard duty is duty paid on import of goods into India, export of goods out, uh, export of goods out of India, A और बी, ए एंड बी। तो सेफगार्ड ड्यूटी बेसिकली इंपोर्ट पर लगाई जाती है, तो सही आंसर क्या होगा, ए। फिर है which of the following is the charging section of the custom act, हमने देख लिया था पिछले ही कहीं, है ना, किसी स्लाइड पर कि सेक्शन ट्वेल्व हमारा चार्जिंग सेक्शन होता है कस्टम एक्ट के अंदर, ठीक है। तो ये आपके थे कुछ एमसीक्यू के प्रैक्टिस क्वेश्चंस, ठीक है। चलिए दोस्तों इस क्लास को यहीं पर खत्म करते हैं। सुनने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।